Jeevan Sansar को सब्सक्राइब कीजिए, पास में बने बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियोस देखने के लिए।
आज हम बात करेंगे स्किन एलर्जी में क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। बदले मौसम और धूल मिट्टी के कारण कई लोगों में स्किन एलर्जी की समस्या होती है। इसके अलावा जानवर के छूने से, दर्द निवारक दवाइयाँ लेने से, टैटू बनवाने से, फूड एलर्जी, ड्राई स्किन होने के अलावा कीड़े मकोड़े के काट जाने पे भी आपको स्किन एलर्जी की समस्या हो जाती है। वैसे तो स्किन एलर्जी एक आम सी समस्या है, लेकिन जब ये ज़्यादा फैल जाती है तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा समस्या फैला देती है और ये आपका पीछा बहुत लंबे समय तक नहीं छोड़ती है। ये से मैं आपको ये पता होना चाहिए कि आपको स्किन एलर्जी के दौरान आपको क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। इसके साथ ही साथ हम आपको कुछ घरेलू उपाय बताएंगे जो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होंगे। आइए तो जान लेते हैं स्किन एलर्जी होने के लक्षण क्या क्या होते हैं। स्किन एलर्जी होने पर आपकी त्वचा पर लाल धब्बे पड़ जाते हैं, खुजली होती है, फुंसी हो जाती है, उसके धब्बे पड़ जाते हैं, रैशेज़ की शिकायत भी हो जाती है। साथ ही साथ आपको उस एरिया में जलन मचती है और आपकी त्वचा पे बहुत ही ज़्यादा खुजली होने की शिकायत भी देखी जाती है। आइए जान लेते हैं स्किन एलर्जी में क्या खाना चाहिए। सबसे पहले कीवी। कीवी फ्रूट में विटामिन सी की बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है, बहुत ही अच्छा स्रोत होता है जो आपकी एलर्जी को रोकने में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है, बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। अगर आपको कीवी नहीं मिले तो आप संतरे या मौसम्बी को भी अपने आहार में डाल सकते हैं, क्योंकि ये भी एक खट्टा फल है जो आपके लिए बहुत ही मददगार होगा आपको स्किन एलर्जी में बचाने में और साथ ही साथ आपको विटामिन सी की कमी भी पूरी करने में बहुत ही मददगार होगा। इसके बाद है अनानास। अनानास में ब्रोमेल नाम के एंजाइम्स होते हैं जो अस्थमा रोगियों के लिए बहुत ही आवश्यक होते हैं। रोजाना अनानास खाने से आपको अस्थमा और स्किन एलर्जी में बहुत ही राहत मिलती है और ये आपकी स्किन एलर्जी में आपको राहत पहुंचाने में मदद करता है। साथ ही साथ आपको खुजली जैसी शिकायत भी होती है तो उसमें भी कम कर देता है, वह भी ख़त्म कर देता है। इसके बाद है एप्पल। रोज़ाना एक एप्पल खाने से आपका इम्यून सिस्टम बहुत ही ज़्यादा मजबूत हो जाता है। इसके साथ ही जिन लोगों को स्किन एलर्जी की समस्या होती है उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है एप्पल खाना। सेब के छिलके में अच्छी मात्रा में क्वेरसेटिन पाया जाता है जो आपका एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है और ये आपको बहुत ही मदद करता है स्किन एलर्जी में, कीटाणुओं से लड़ने से, बैक्टीरिया से लड़ने में बहुत ही मददगार होता है। तो आप अपने आहार में सेब का सेवन कर सकते हैं या अगर आप चाहें तो सेब का जूस बना के भी आप पी सकते हैं, ये भी आपके लिए मददगार होगा। इसके बाद है रोज़मेरी। रोज़मेरी में रेसमिनी एसिड होता है जो एलर्जी को रोकने में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। रोज़ाना रोज़मेरी खाने से आपको एलर्जी धीरे धीरे कम हो जाती है और साथ ही साथ आपको जलन, इचिंग की शिकायत भी ख़त्म होने लग जाती है। तो आप अपनी आहार में रोज़मेरी का भी सेवन कर सकते हैं। आइए हम जान लेते हैं स्किन एलर्जी में क्या नहीं खाना। सबसे पहले है शराब। शराब तो ऐसे ही पीना बहुत ही हानिकारक है। अगर आप शराब का सेवन करते हैं तो आपको यह बंद कर देना चाहिए। देखा गया है कि कुछ लोग बोलते हैं कि सर्दियों के मौसम में हम शराब का सेवन करते हैं क्योंकि इससे हमको गर्मी मिल जाती है, मगर ये आपको स्किन एलर्जी की समस्या हो जाती है। इसके कारण आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत पैदा कर देता है। अगर आपको सोराइसिस की शिकायत है या आपको मुहासे की शिकायत है तो आपको शराब तुरंत ही बंद कर देना चाहिए, छोड़ देना चाहिए, क्योंकि ये आपकी समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है, एक्सट्रीम लेवल तक ले जा सकता है। इसलिए आपको अपनी दिनचर्या में शराब को हटाना रहेगा। इसके बाद है मिर्च मसाले। तीखी मिर्ची, काली मिर्ची और अन्य तरीके की तीखे मसालों का बार बार सेवन करना बहुत ही ज़्यादा तकलीफदायक हो सकता है। अक्सर त्वचा की स्किन की समस्या में देखा गया है कि ये आपके लीवर पे भी असर पड़ जाता है। इसके कारण लीवर के सही तरीके से काम न करने के कारण आपको त्वचा में बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है और ये आपको बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकता है। इसलिए आपको अपने आहार में मिर्च मसालों को हटाना रहेगा, क्योंकि मिर्च मसाला अगर आप ज़्यादा सेवन करेंगे तो आपके शरीर में जलन मचाएगा और आपको खुजली करने की इच्छा होगी। इसलिए आपको अपने आहार में मिर्च मसाले को भी हटाना है। इसके बाद है ज़्यादा शक्कर, सोडा और वजन बढ़ाने वाली चीज़ों को आपको अपने आहार से हटाना है। शक्कर में भरपूर मात्रा में बहुत ही ज़्यादा मोटापा पैदा करने की शक्ति होती है। साथ ही साथ सोडा भी आपकी त्वचा के लिए बहुत ही हानिकारक होता है। इसके साथ ही साथ आपको फास्ट फूड और रिफाइंड वाले चीज़ों को भी नहीं खाना, क्योंकि इसमें कार्बोहाइड्रेट्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है जो आपको चर्म रोग की समस्या पैदा कर सकती है। साथ ही साथ आपका वजन बढ़ा सकती है। आपको मैदा से बनी हुई चीज़ों का भी अपनी आहार में शामिल नहीं करना, जैसे कि pasta, pizza, burger, noodles, pastry, bread. ये आपके लीवर को मुश्किल में डाल सकती है और आपको दिक्कत बढ़ सकती है स्किन की। साथ ही साथ आपको आर्टिफिशियल स्वीटनेस आजकल जो बहुत ही ज़्यादा यूज़ की जा रही है उससे भी बचना है, क्योंकि ये आपके शरीर को पूरी तरीके से बर्बाद कर सकती है। तो आपको इन सब चीज़ों को अपनी आहार में बिल्कुल भी नहीं शामिल करना। अब हम बात कर लेते हैं स्किन एलर्जी से बचने के लिए घरेलू उपाय। सबसे पहले एलोवेरा है। स्किन एलर्जी का घरेलू इलाज करने के लिए आपको एलोवेरा जेल चाहिए। उसके साथ ही साथ आपको कच्चे आम का पल्प चाहिएगा। इसको आपको अच्छे से मिला लीजिए और इसके बाद आपको ये पल्प को जहाँ पे भी आपको स्किन की समस्या हो रही है वहाँ पे लगाएंगे तो आपको जलन, खुजली और सूजन को कम करने में बहुत ही ज़्यादा मददगार होगा। तो आप ये उपाय अपना सकते हैं। आप इसको दिन में या आप शाम के टाइम भी लगा के सो सकते हैं। इसके बाद आप कपूर और नारियल के तेल का भी उपाय कर सकते हैं। आप कपूर और नारियल के तेल को अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए और उसके बाद आपको स्किन एलर्जी की जहाँ पे भी समस्या है उसको इस्तेमाल कीजिए, उसको वहाँ पे लगाइए। आपको यह दिन में दो बार करना है तो ये आपके लिए बहुत ही असरदार होगा। आपको स्किन एलर्जी की समस्या में राहत पहुँचाने में बहुत ही मदद करेगा। तो आप इसको अपना सकते हैं। हम आपको बता दें कि नारियल तेल को कोकोनट ऑयल के नाम से भी जाना जाता है। ये तो थी कुछ बातें जो हमने आपको बताई स्किन एलर्जी के दौरान आपको क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे कि अगर आपको स्किन एलर्जी की समस्या है या और कोई सी भी समस्या है तो आपको अपने आहार में अच्छी मात्रा में पानी को शामिल करना है। साथ ही साथ आप कुछ एक्सरसाइज करेंगे तो ये दोनों आपके लिए मददगार रहेंगे, क्योंकि अगर आप अच्छी आहार में पानी पियेंगे तो ये आपके शरीर में से टॉक्सिन निकालने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेंगे, जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो कमेंट्स में बताना ना भूलें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।